महत्वनों वैपारी नुढी मुझवनों जे महत्वनों भाग छे ए मिसिंग हशे लेके एक शती युक्त हशे एनी उत्पादन प्रक्रिया बराबर न थही होई के वेचान समय वस्तू वेचान नी रीत्रिवाज मुझव न आपपामा आवे तो एम कई शकाय के खरिदनार ना हैर करवा माते अरजी पन करी शक्स है एना पचिनी इंप्लाइड कंडिशन छे मित्रों condition as to wholesomeness होलसमनेस एटले खावा माटे नी योग्यता जेकाई पन एटेबल आटिकल्स होई छे एटले के जमवा माटे नी योग्यता धरावता जेकाई पन पदार्थो होई छे खाद्य पदार्थो एखाद्य पदार्थो नी अंदर होलसमनेस होवी जोई है मैं तो होलसमनेस एटले ए जमवा माटे नी युग्यता, एडले के आरोग्य प्रद होवू जोई है, कि टाणू रहीत होवू जोई है, एनी अंदर कोई पन प्रकार ना रोग ना जर्म्स ना होवा जोई है, ए खाध्यपदार्थ के खादा-खोरा की उगाडा मा, खुला मा ना राखेलू होवू जो नामनी एक कंपनी चे जैने पोतानी दूधनी दुकान चे ए दूधनी बधी वस्तू ओ जुदी जुदी वस्तू ओ पोतानी दुकान मा वे चे चे अने फ्रोस्ट नामनों मानस ए दुकान मा दूध खरेदवा माटे जाए चे दूध खरेद या बाद घरे आव्या पची ए द घ्रफ्रॉश्ट ना वाइफ जे चै एमना पत्नी जे चै एक अंजंशन करहें चे वप्राश करिया चै अने ये दूदत नोँ वप्राश करिया बाद एमना पत्नी ने टाइफ्यॉइड नाम रोग ठाई चै बाद मां अ एक laboratory test करवा मां आवे छे दूद पर, जे laboratory test मां एवू find थाए छे के दूद नी अंदर typhoid ना germs, इचले के पिटानों और रोगानों अवेलिबल हाता, ए रोगानों अंदर अवेलिबल हुवा ना कारणे अमना पत्नी ने टाइफॉइड नामनो रोग थायलो हातो तो कॉट आब आबत मा एवू जणावे छे के दिस इस ब्रीच अफ कंडीशन एज टू होलसमनेस होलसमनेस एटले खाद्य पदार्थों मा रहेली आरोग यता जैनो भंग थायलो होवा थी ए मुख्य शरत नो भंग छे जैना कारणे करार तो रदबातल थायर्थ छे पनाईयां फ्रोस्ट ने एटले के ए पत्नी ना पती ने एवो अधिकार आप्पा मा आवे छे क ये जे काई पन प्रकानो नुक्षान था हूँ छे ये नुक्षान माटे वरतर माटे एक कंपनी पर दावो मांडी शक है चाहे तो दिस इस ओल बाउट आ एंप्लाइड कंडीशन ऐस तो होलसमनेस एना पछे नी जो शरत आपड़ लईये तो शरत नंबर पांच नी अंदर ये वुँ जानमा माळा चाहे सेल बाई डिस्क्रिप्शन मित्रो बहुँ ज सिंपल पॉइंट चाहा समझवा माटे डिस्क्रिप्शन एटले वरणन आपने जैरे कोई पन वस्तु खरीद ये चीए अने ये वस्तु खरीदती वकते वेचनार जो आपने कोई वरणन आपै आपनिली पासे हाजा स्टॉक माई गाडी न हो है आपना नियुर के वरणन करें ए वस्तु होवी जोईए है इले खरिदनार ज्यारे जे वस्तु वर्णन मुझब खरिदेचे इले के वर्णन पर आधार राखी नहीं खरिदेचे तो ए वस्तु वेचनारे वस्तू ना करेला वर्णन मुझब नी जो होवी जोईए jurisdiction एले ये ग्राहक ने बनने अधिकारों प्राप्तत आए चे एक करार ने तो टर्मिनेट करावी शक्या चे एटले के करार ने रदबातल जाहर करावी शक्या चे प्लस वधार माईने अधिकार मला चे के जो एने कोई प्रकारों नुक्षान था हूँ है के वेचनार नमुना मुझब वेचान करतो है चे जम के कोई कंपनी फैर ने स्क्रीम वेचवा मागे चे अत्वा तो टेलकम पाउडर वेचवा मागे चे अत्वा तो शैंपू वेचवा मागे चे तो आवा बदा प्रोड़क्ट्स नी अंदर सवथी पहला ग्राहक ने ए वस्तुनी खराही करवा माटे ए वस्तुनी स्मॉल एकदम नानी कॉंटिटी नू एक सैंपल आपपामा आवे छे इड़े सैंपल एड़े नमुनो ग्राहक ए नमुना नी अंदर जे वस्तु एने अपपमा आवे चे नमुना मुझब नी वस्तु नो वप्राश करे चै अने त्यार बाद ए वातारान पर पहुंचे चै के वस्तु एने खरिदवी चै के नती खरिदवी जो ग्राहक आवीरिते नमुना मुझब अपायली कोई वस्तु खरिदवा मागे तो अईया गर्बिच चरत ए चै के जेरे नमुना ने आधारे जेरे वस्तु खरिदतो होए तो ओडिजिनल वस्तु जे एने खरिदी दाखला दरी के बसो एमेल नू एने एक शेंपू नू पा जे क्कॉलिटी छे एक क्वालिटी अथवा तो एशेंपू ए नमुना मुझब नू जो हवू जोईये एवी एक गर्बिच शरत रहली छे जो ए शेंपू नमुना मुझब नू नहीं होए तो खरिदनार ए वेचनार समक्ष वेचनार उपर करार ने रदबातल करवा माटे तेमज जो एने कोई पन प्रकानों नुक्षान थे हूँ छे, ए नुक्षान वरतर माटे पन दावो मांडी शके छे, जैने आपने implied condition as to sale by sample कही ये छे, एना पचीनी जे गर्बिच चरत छे, ए गर्बिच चरत मा मित्रो sample अन description अब बन्यनु मिश्रण छे, एदले के condition, implied condition as to, description as well as sample मित्रो गणी वरेवु बन्तू आई छे, के वेचनार ए वस्तु वेचवा माटे, नमूनों पन आपे छे, अने आनु वर्णन पन कराये छे जरे आ वस्तु नो नमूनों पन खरिदनार ने आपपामा आवे, आने ए वस्तु केवी देखा छे, अत्वा तु एनी अंदर प्रडाक्नी अंदर quality केवी छे ए quality पन जरे बतावी देवा माँ आउशे, एनु वर्णन करवा माँ आउशे, तो गर्बित शरत खरिदनार ना पक्षे ए छे, के जरे खरिदनार आ नमूना अत्वा तो वर्णन पर आधार राखी, अने वस्तु खरिदे, तो वेचनार द्वारा जे वस्तु आपपामा अत्वा तो एम कई शकाए, के ए नमूना मुझबनी जो होवी जोईए, जो ए वस्तु वर्णन के नमूना मुझबनी नहीं होए, तो गर्बित शरत नो भंग थायो छे, एम कहवा छे, अने आवा खरिदनार ने एडले के अग्रीवड पार्टी ने नुक्षान वर्तर माट अत्वा तेनो दावो मैंडवा माटे पन अधिकार मला छे, तेमज, एम ने एक करार रदबातल जाहर करवा माटे नो पन अधिकार एम ने मलाए छे, एना पछीनी जे गर्बित शरत छे मित्रो, छेली, एने अपने कहिये छे, कंडीशन एंप्लाईड बाईक कस्टम्स, आपने condition implied by custom कहिये चे, condition implied by custom ए अती महत्वनी जोगो आई चे, वैपारी रुडी मुझब गणिवारे उथतु होई चे मित्रो, के जेते प्रांत, जेते देश, जेते प्रदेश मा जे वस्तु वेचवा माटे, जे कोई पन प्रकार नू एक standard size नू packing के standard design नू packing के कोई पन एव के रीत्रिवाज नू पालन थवू खुबज जरूरी चे, जो ए रीत्रिवाज नू के पची एक customs नू पालन नहीं थाए, तो अपने हम कई शकी है, के ए गर्बिच शरत नो भंग थायो चे, अने जेना कारणे ए खरिदनार ने ए वस्तु वेचवा माटे, खरिदनार ने व वेचनार ने खरिदनार वच्चे नी, कंडिशन्स ने वारंटीज, एटले के गर्बिच शरतों ने गर्बिच जामिन गिरियों बाबत नी जोगवाईयों, हवे मित्रों अपने राइट्स ओफ अनपेड सेलर, एटले के अनचु कुव्या वेचनार ना अधिकारों बाबत विगतवार चर्चा करिए, ए पहला एक नानो अम्तों पॉइंट छे, कावियट एंप्टर, एटले के खरिदनार सावद रहोनों सिद्धान्त, जे मुख्यत वे, शरतों ने बाहें धरियों, एटले के कंडिशन्स ने वारंटीज वच्चे, जे काई पन आपने पॉइंट बने हमनाज, एना रिलेटेड अज छे, एटला आपने साउथी पहला एने अत्यार कंप्लेट करी लेए, और त्यार बाद आपने राइट्स आफ अन्पेड सेलर उपर जाईशू, साउथी पहला आपने जोईए, एमप्लाइड वारंटीज, एटले एवी शरतों, के कॉइट पाजेशन, एटले शांत कब जो, खरिदनार ने वस्तु खरिदया पची, एवस्तु नो शांत कब जो मणवो जोईए, एम कही शकाए, बीजा पॉइंट माँ फ्री फ्रॉम एनकमबरंसेज, मित्रों एनकमबरंसेज एटले, जहने कोई पन प्रॉपर्टी उपर, के मिलकात उपर, के वस्तु उपर आपने चार्ज क्रिएट करिए, एटले के एने गिरवी मुकिए, अने एना उपर कोई लोन के एडवांस आपने लईए, तो एने आपने एनकमबरंस कहिए जह, गर्भित, बाहें दरी, ए बाबत नीच है, के जे वस्तु खरिदनार दे चे, ए, free from encumbrance होवी जोई है, एटले के वस्तु उपर कोई पन प्रकार न, encumbrances, charges, loan, advance, कशु create करलू होवू जोई है नहीं, अने छिल्ला मा कहे चे, as to the quality or fitness for a particular purpose for usage of trade, जैनी आपने विगतवार चर्चा हमना जली दी, के वस्तु खरिदनार जयर मागे चे, वेचनार तो ये वस्तु नी अंदर, अमुख प्रकार नी चौकस गुणवत्ता, अत्वा अमुख प्रकार नी चौकस फिटनेस होवी जोई है, जै बाबत मां अपने प्रेस्ट वर्सिस लास्ट नो केस पन लेदो, तो आहती मित्रों इंप्लाइड अने, इंप्लाइड कंडिशन्स माल वेचान धारा मां कलम सोड हेठड करवा मां आवी चै, जै आ मुझअब चै, it is not part of the seller's duty to point out the facts of the goods, which he offers for sale, राधर एडले के, instead of, इने बदले, it is the duty of the buyer to take due care while purchasing, मित्रों आ सोल नंबर नी कलम मां जे जोगवाय आप्पमा आवेली चै, एना उपर थी आपने स्पस्ट पने समझी शकिये चै, के माल वेचान धारा एठड, स्पस्ट शब्दों मां एवू लग्यों चै, के वेचान करती वखते, वेचनार कोईपन संजोगों मां वस्तु म रहेली डिफेक्ट्स, एटले के खामियों बतावा माटे जवाबदार न थी, ए खरिदनार चै, के जेने ए वस्तु खरिदता पहला दरेक प्रकार नी खराई करवानी रहेशे, आने वस्तु खरिद्या पछी, जो कोईपन प्रकार नी क्षती, खरिदनार ना ध्यानमा आव एटले अईयां, एम कई शकाए, के खरिदनारे सावद रहवू पड़े, कैवियट एंप्टर, ए लेटीन भाषा माँ प्रस्थापित थायलो एक सिद्धान्त छे, डॉक्त्री नेटल सिद्धान्त, जेने आपने जनरल अंग्रेजी माँ, जनरल इंगलिश माँ, बायर बि खराई करवानी रहाश है, कि ए वस्तू, क्वालिटी, फिटनेस, मुझब, एमनी घरूरियात, खरिदनार नी जरूरियात मुझब, ए वस्तू, fit, बैसे छे, suitable, बैसे छे, के नथी बैसे, जो ए सिवेबल नहीं हौए, तो खरिदनार ए वस्तू, खरिद्धवानी रहाशे परन्तु एक वार खरीदी लिदा पची जो ए वस्तुनी अंदर कोईपन प्रकारनी खामी थशे तो वेचनारे बाबत मां जवाबदार रहे शे नहीं ए आसिद्धान्त नो मुणभुत हेतू छे मित्रो आ बाबत मां अमुक अपवादों पन छे कि जे अपवादों नी अंद पर आसिद्धान्त काम करतों नथी एडले के आसिद्धान्त लागू परतों नथी तो ये वेउं कई शक्यी खिए कि अपवाद adopting sankol संजोगों ये येवा संजोगों छे कि जैंणी अंदर खरीद नारे सावाद रहवानी जरूरोती नथी इअपवादो अत्वाद अपवा exceptions to the doctrine of caveat amateur कैशो exceptions नो मतलब अइयां अपवाद एवू थाय चाहे सौधी पहलों exception चाहे misrepresentation by sailor एटले वेचनार वस्तू वेचती वकते जो कोई पन प्रकारनो misrepresentation एटले के गयर जुवात करे एटले के खरिदनार ने एवू मानवा माटे प्रेरे जो खोटी रीते रिप्रेजंटेशन करे एने खोटी रीते प्रतीनिदित्व दाखवे तो एमका ही शकाइ कि मिस्रिप्रेजंटेशन थाऊँ छै आवा मिस्रिप्रेजंटेशन ना केस मां सेलर एडले के वेचनारेत जवाबदार होई छै खरिदनार क्या रे जवाबदार बनतों न थी एना पचीनों पॉइंट छे कंसीलमेंट ओफ डिफैक्ट डिफैक्ट इटले खामी वस्तु में रहेली खामी अने कंसीलमेंट इटले हकीकत चुपावी जो खामी युक्त माल चे ए मालनी खामी वेचनार चुपाव शे अने ग् गुड़ फेथ इटले सारी भाव ना थी जो वर्तियों हो शे तो एक रहा के इटले के खरिदनारे सावद रहवानी जरूर न थी बाद मा कोईपन प्रकानी खामियों भी थाए तो खरिदनार एवेचनार पर दावो मांडी शक्स है ट्रीजू एकसेप्शन छे सेल बाइ डिस्क्रिप्शन जारे वर्णन मुझब माल वेचे होई मित्रो तो गरबित शरत छे के मुक्य वस्तू एवर्णन मुझबनी जो होवी जोईए जो ए वस्तू वर्णन मुझे अपनी ना निकड़े तो खरिदनार इसावत रहवानी जरूर ना थी खरिदनार वेचनार पर इशरतों ना भंगने कारणे दावो मांडी शक्याँ चै चोधा पॉइंट मां सेल बाई सैंपल सैंपल हमना जापने चर्चाली दी के जर नमुना द्वरा वेचान करवा मां आवियो होई एडले के बसो एमेल नी शैंपू नी बाटल वेचता पहला कंपनी ये जो कोई सैंपल आपल होई ग्राहक ने अने ग्राहक के ये सैंपल वाप्रिव होई अने ये वप्राश कर्या पछी ग्राहक के निर्णे लिदो होई तो ए बसो एमेल नी बाटल नी अंदर जे शैंपू छे एनी क्वालिटी कॉन्टीटी फिटनेस बाबत मां एक प्रकार नी गर्भित शरत छे के ये वस्तू जवाबदारी ये या भोगाउतों नती बद्दी जवाबदारी वेचनार पर होई चे एना पची पांच नमबर नूझे एक्सेप्शन चे एक एचे सेल बाई सेंपल एज वेल अस डेस्क्रिप्शन एले जरे नमूना तेमज वर्णन मुझबन माल वेचवामां आवे होई तो ए माल सेंपल अने वर्णन मुझबन माल न निकले तो खरिदनार सावद रहवानी जरूर न थी वेचनार आब आब आबत मां जवाबदार रह शे अने खरिदनार एना पर दाओ मांडी शक्स है फिटनेस फॉर पटिकलर परपज आब आबत मां पन आपने विगतवार चर्चा लेधी मित्रो कि जएरे वेचनार ने एवी सूचना मला चे खरिदनार द्वारा कि एमने कोई एक चोकस प्रकारनी वस्तु जोईये चे तो ए वस्तु जएरे वेचनार आपे चे तो एवेच फिटनेस मुझब वस्तु आपी रहो चे एवी गर्बिच शरत चे जैंके प्रीस्ट वर्सिस लास्ट नो अमना अपने गरम पाणी नी शेक करवा माटे नी कोथरी नो जे केस लिदो ए यह यहां फिट बैस चे जैंने आपने फिटनेस फॉर पाटिकलर परपस कही है जैंक खरीदनारे सावद रहवानी जरूर रहती न थी अने साथमा पॉइंट मा मित्रो मर्केंटेबल क्वालिटी एडले वैपारी रुडी मुझब जे वस्तु होवी जोई यह यह मुझब नी जो वस्तु न होए तो खरीदनारे सावद रहवानी जरूर न थी जमके खरीदनार कोई स्टेशनरी शॉप उपर जाए अने वैपारी रूडी मुझबनी जरूरी आप